Hello everyone, I am Richa and you are watching Parcham. आज के सेशन में एक इंपॉर्टेंट करंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो कि हर एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंस रखता है, and that is Padma awards 2023। Historical perspective थोड़ा देखेंगे, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखेंगे और फिर 2023 के जितने भी अवार्ड विनर्स हैं उनके बारे में डिस्कशन करेंगे और Mnemonics यानी मेमोरी हिंट्स का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि कुछ नेम्स हैं जो फैक्ट्स हैं सीधे सीधे दिमाग में डालने हैं, तो these hints will be helping us remember everything. तो पढ़ना शुरू करें उससे पहले किक स्टार्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। ये वो क्वेश्चन होता है जो एक बार दिमाग को, ब्रेन को किक स्टार्ट करने में हेल्प करेगा। आप पढ़ाई मोड में आ जाएंगे, इस टॉपिक से जुड़ जाएंगे and then will be moving towards the concepts और दी टॉपिक इन डिटेल। तो क्या है आज का question? The question is the number of Bharat Ratna awards is restricted to a maximum of what number in a particular year. यानी कि भारत रत्न पुरस्कारों की संख्या किसी विशेष वर्ग में, वर्ष में अधिकतम कितनी सीमित है? किसी भी साल में मैक्सिमम कितने भारत रत्न अवार्ड्स दिए जा सकते हैं या दिए जाते हैं? मैक्सिमम 1, 2, 3, 10, 20, कोई एक अपर लिमिट है, वो कौन सी है वो आपको लिख करके बताना है। अगर आपको इसका आंसर आता है तो write down in the comment section, नहीं आता तो गूगल करो, जो भी चीज़ ढूंढोगे वो दिमाग में ज़्यादा लंबे समय तक टिकने वाली है। चलिए, सो ये हो गया किक स्टार्ट क्वेश्चन। अब हम शुरू करते हैं हमारे जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनसे, पर उससे पहले जितने भी कोर्सेज एंड सब्सक्रिप्शंस हैं उनकी जानकारी के लिए एक छोटा सा प्रिल्यूड है, वो आपके लिए प्ले होगा, वो आप देख लीजिए and then we'll start over. चलिए, तो अब हम स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्टरी स्लाइड के साथ में। Padma Awards क्या है? Padma awards are one of the highest civilian awards, जो नागरिकों को दिए जाने वाले सम्मान हैं या अवार्ड्स हैं उनमें से वन ऑफ द हाईएस्ट है। वन ऑफ द हाईएस्ट क्यों कहते हैं हम? क्योंकि सबसे हाईएस्ट होता है भारत रत्न। कौन सा अवार्ड है जो सबसे हाईएस्ट है? भारत रत्न अवार्ड्स टॉप नंबर पे आते हैं। उसके बाद में Padma Awards की तीनों कैटेगरीज आती हैं, जिसके अंदर Padma Vibhushan, Padma Bhushan और Padma Shree अवार्ड शामिल होते हैं। इसलिए हम कहते हैं these are one of the highest civilian honours in India. Civilians यानी नागरिकों को दिए जाते हैं। लाइक आई टोल्ड यू, ये तीन कैटेगरीज में दिए जाते हैं। Padma Vibhushan जो कि एक्सेप्शनल एंड डिस्टिंग्विश्ड सर्विस के लिए दिया जाएगा। Padma Bhushan उसके सेकंड नंबर पे आते हैं जो कि distinguished service of higher order के लिए दिया जाता है, एंड Padma Shree जो कि डिस्टिंग्विश्ड सर्विस के लिए दिया जाता है। तो कभी पूछ लिया जाए कि नागरिकों यानी सिविलियंस को मिलने वाला सबसे हाईएस्ट ऑनर कौन सा है इंडिया में, तो वो हो जाएगा Bharat Ratna. So this is the top most award. Second number पे आएगा Padma Vibhushan, थर्ड पे आएगा Padma Bhushan और फोर्थ पे आएगा Padma Shree अवार्ड। ठीक है, चलिए, सो आज का जो video है वो भारत रत्न को डिस्कस नहीं करता है बिकॉज भारत रत्न को सिलेक्ट करने के लिए नॉमिनी वगैरह नहीं होते हैं, प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेट करते हैं और फिर प्रेसिडेंट उस पर मुहर लगा देते हैं और भारत रत्न मिल जाता है। ठीक है, लेकिन आज हम डिस्कस करने वाले हैं Padma Awards को, जिसमें हम Padma Vibhushan, Padma Bhushan और Padma Shree से रिलेटेड सारी बातें करने वाले हैं। चलिए, सो, uh, ये अवार्ड किस नागरिक को दिया जाएगा या किस फील्ड में दिया जाता है, क्या कोई पर्टिकुलर फील्ड है? वेल, ऐसी कोई एक, एक इस्टेब्लिश फील्ड नहीं है। कोई भी फील्ड ऑफ सर्विस से आप जुड़े हुए हो, वो मेडिकल हो या फिर, अ, वो आर्ट हो, सोशल वर्क हो, पब्लिक अफेयर्स हो, साइंस इंजीनियरिंग हो, literature, education, sports, civil services, anything. Other services में भी सब कुछ आ जाता है, जैसे, अ, अ, जिसके, जिसका कभी कोई मेंशन भी नहीं हो एक पर्टिकुलर कैटेगरी में, पर कोई भी काम अगर आप करते हो, प्रोवाइडेड, प्रोवाइडेड उसमें पब्लिक सर्विस का एलिमेंट जुड़ा हुआ होना चाहिए, यानी जो भी आप काम कर रहे हो उससे समाज को कहीं ना कहीं बेनिफिट मिल रहा है, तो आप एलिजिबल हो जाते हो Padma Awards, अ, के, अ, को लेने के लिए। ओके, एंड इसका नॉमिनेट कोई भी नॉमिनेट कर सकता है। मैं खुद भी खुद को Padma Awards के लिए नॉमिनेट कर सकती हूँ, आप भी कर सकते हो। फिर एक पद्मा अवार्ड की कमेटी बनी हुई होती है, वो कमेटी जो होती है वो चूज़ करती है और उसके बाद फर्दर अप्रूवल के लिए इसको आगे भेजा जाता है। ठीक है, so this is how it works. I hope इतनी बात क्लियर हो गई कि Padma Awards one of the highest civilian honours हैं, तीन कैटेगरीज में दिए जाते हैं। जो भी अचीवमेंट आपने ऑल फील्ड्स ऑफ एक्टिविटीज़ या डिसिप्लिन्स में की है जो कि पब्लिक सर्विस को डिवोटेड हो, उसमें आपको मिलता है, जिसके अंदर काफ़ी सारी फील्ड्स या नाम आप पढ़ सकते हो, social work, public affairs, science, trade, industry, medicine, literature etcetera. Now अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं जहां से एग्जामिनेशन के अंदर आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहला कि Padma Awards अनाउंस कब होते हैं, तो आपने देखा होगा कि 26 जनवरी जब हम रिपब्लिक डे मनाते हैं उसकी ईव पे, यानी कि उसके पहले वाली शाम को अनाउंस कर दिए जाते हैं। So they are every year announced on the eve of Republic Day, हर साल। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस रहे हैं, वो अभी हम देखेंगे। अच्छा, अब कौन देता है, कौन कॉन्फर करता है, कौन, अ, हाथों में देता है इन अवार्ड्स को, अवार्डीज के? So president of India. And who is the president of India? Kaira से पूछें, आज कायरा है स्टूडियो में। कायरा, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन है पता है? द्र
साइड हो सकता है।
साइड हो जाऊं, लिखा हुआ नहीं है यहाँ पे। द्रौ,
Draupadi Murmu.
Very nice, Draupadi Murmu. Okay, so, um, president of India जो हैं वो कन्फर करते हैं राष्ट्रपति भवन पे, और ये कब दिए जाते हैं? मार्च अप्रैल के अंदर दिए जाते हैं। तो पहले अनाउंस हो जाते हैं, वो हो जाते हैं ईव ऑफ रिपब्लिक डे पे, और उसके बाद मार्च अप्रैल के अंदर इनको, अ, दिया जाता है। अ, ये कब से दिए जा रहे हैं? 1954 से इनको देने की शुरुआत हुई है, लेकिन कुछ साल हैं जब Padma Awards नहीं दिए गए, अनाउंस नहीं किए गए, और वो साल आप अगर याद रखेंगे दैट विल बी गुड। 1978 में, 79 में, और फिर 93 से 97 तक, 1978, 79, देन 93 टू 97, ये कुछ साल थे जिनमें Padma Awards अनाउंस नहीं किए गए थे, दिए नहीं गए थे। ओके, मूविंग फर्दर ना, अब हम जो भी बात करेंगे वो Padma Awards 2023 से रिलेटेड होगा।
ओके, सो कौन सी मिनिस्ट्री है जो कि इसको तो लुक आफ्टर करती है? Ministry of home affairs. Ministry of home affairs announce करती है Padma Awards और इस बार ये सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे की ईव पे अनाउंस हुए। कौन से नंबर का रिपब्लिक डे हमने मनाया? सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे था। सेवेंटी फाइव ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस हमारे हो गए हैं, लेकिन सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे हमने ऑब्जर्व किया और उसकी ईव पे अनाउंस हुए। टोटल कितने Padma Awards अनाउंस किए गए? अब ये जो भी चीज़ें आपको ऑरेंज में अगर अलग से एक्सप्लिसिट दिख रही होंगी और उनमें अगर कोई नंबर है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कितने Padma Awards? एक सौ छः, हंड्रेड एंड सिक्स Padma Awards इस बार अनाउंस किए गए। उसमें तीन डुओ केसेस थे। डुओ केसेस क्या होते हैं? जोड़ी, दो लोगों को इकट्ठे वो अवार्ड मिला है for a single, for that one thing, लेकिन उसको एक ही अवार्ड की तरह काउंट किया जाएगा। ठीक है, जैसे कि कल्याण जी आनंद जी हैं फॉर एग्जाम्पल, तो वो एक ही टीम माने जाएंगे और एक ही अवार्ड का अवार्ड काउंट किया जाएगा। ऐसे तीन डुओ केसेस रहे। अब इन हंड्रेड एंड सिक्स का बाइफर्केशन क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा ये नंबर। सिक्स Padma Vibhushan, छः Padma Vibhushan मिले हैं, नौ Padma Bhushan हैं और नाइन्टी वन Padma Shree हैं। ठीक है, सो ये हो जाएगा six plus nine plus ninety one, this is total hundred and six. Okay, so अब इसके अंदर ये जो Padma Vibhushan हैं ये सब हम याद करेंगे। Padma Bhushan जो नौ हैं वो हम याद करेंगे। नाइन्टी वन Padma Shree याद करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसको याद करने बैठ रहे हैं तो आप अपना टाइम और एनर्जी बहुत वेस्ट करेंगे, because इनमें से किसी का पूछा जाना बहुत कम चांसेस होते हैं, अनलेस वो अलग से सुर्खियों में आए हों, या तो अगर कोई बहुत बुजुर्ग है, डेथ हो गई है, या फिर एमिनेंट कुछ काम कर लिया और न्यूज़पेपर में उनका नाम या कहीं न्यूज़ में उन वापस आए हों तो हमें पढ़ना है, या फिर कोई बहुत पॉपुलर पर्सनैलिटी है और उनको Padma Shree मिल गया हो, तो ऐसे कुछ केसेस हम देखेंगे। अदरवाइज ये नाइन्टी वन की लिस्ट आपको Padma Awards की जो ऑफिशियल वेबसाइट है गवर्नमेंट की, वहाँ पे सीधे सीधे मिल जाएगी। आपको फिर भी गो थ्रू करना है, वहाँ से कर सकते हो, but there is no point wasting our time today on this. Okay, so we'll be focusing on six Padma Vibhushan, nine Padma Bhushan और जितने भी इंपॉर्टेंट Padma Shree हैं उनको आज हम याद करेंगे। चलिए, अब ये जो टोटल हंड्रेड एंड सिक्स Padma Awards हैं उनमें से कितनी फीमेल्स रही जिनको अवार्ड मिले? नाइनटीन। अब ये कुछ एक फैक्ट्स हैं जो कि याद रखेंगे आप। नाइनटीन फीमेल्स थी जिनको पद्मा अवार्ड मिला ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के अंदर। दो लोग ऐसे थे जो किसी और कंट्री से थे, अब वो एनआरआई कैटेगरी में आते हों, फॉरेनर्स हों, पीआईओ या ओसीआई हों। पीआईओ ओसीआई क्या है? PIO is persons of Indian origin और OCI is overseas citizens of India. तो ये जो foreigner, NRI, PIO, OCI category है, इसमें दो लोगों को अवार्ड मिला है इस बार, और सात लोग ऐसे हैं जिनको पॉस्थ्यूमस दिया गया है, यानी मरणोपरांत, they have passed away और उनको उन, बाद में अवार्ड ये दिया गया है। ठीक है, तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाते हैं रिलेटिंग टू Padma अवार्ड 2023। अब ये आ गई हमारी पहली लिस्ट। अभी यहाँ पे आपको सीधी सीधी लिस्ट दिख रही है। फिर हर एक, क्योंकि Padma Vibhushan है, है ना, Padma Awards में हाईएस्ट कैटेगरी हो गई, Padma Awards के अंदर क्योंकि ये हाईएस्ट कैटेगरी है और ये छह लोग हैं, इनके बारे में हम डिटेल में भी देखेंगे बिकॉज इनकी लाइफ और इनके वर्क से रिलेटेड या इनके अवार्ड अचीवमेंट्स रिकॉग्निशन से रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, तो इनको अभी तो आप एक टेबल फॉर्म में देख लीजिए, फिर एक एक पर्सन को हम लेकर के डिस्कस करेंगे। कौन है छह Padma Vibhushan अवार्डीज? महालानोबिस जी एंड मुलायम सिंह यादव, इनको पॉस्ट्यूमसली मिला है, बाकी सबको वाइल देवर सॉरी तीन को पॉस्ट्यूमसली मिला है, बालकृष्ण दोषी जी को भी पॉस्ट्यूमसली मिला है। So out of these six, three are posthumous. ठीक है, चलिए, सो श्री बालकृष्ण दोषी, बालकृष्ण दोषी आर्किटेक्ट की आर्किटेक्चर से जुड़े हुए हैं। सो ये देखो अदर्स की कैटेगरी में आर्किटेक्चर से रिलेटेड है, कौन से स्टेट को बिलोंग करते हैं? गुजरात को। अब याद करना शुरू करें या ये पूरा रीड करना शुरू करें उससे पहले समझो एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनेगा। यूजली क्वेश्चन देखे जाते हैं कि भाई इनमें से किस व्यक्ति को Padma Vibhushan मिला इस बार, या तो ये पूछ लिया जाएगा, या फिर फॉर एग्जाम्पल बालकृष्ण दोषी जी को कौन सी फील्ड के लिए Padma Vibhushan मिला, या फिर ये कौन से स्टेट को बिलोंग करते हैं एटसेट्रा। ठीक है, तो ये जो मोटी मोटी इन्फॉर्मेशन है हमें पूरी याद रखनी पड़ेगी, सीधा सीधा एसोसिएशन आपको याद करना पड़ेगा। सो बालकृष्ण दोषी आर्किटेक्चर गुजरात, जाकिर हुसैन तबला वादक हैं अगर आपने सुना हो, वह ताज वहाँ में आते थे, तो आर्ट के लिए इनको मिला है, महाराष्ट्र को बिलोंग करते हैं। S M Krishna, S M Krishna public affairs के लिए कर्नाटका के सीएम भी रह चुके हैं, कर्नाटका को बिलोंग करते हैं। श्री दिलीप महालानोबिस ये वेस्ट बंगाल को बिलोंग करते हैं और मेडिसिन की फील्ड से जुड़े हुए थे ये, और जो ओ आर एस सोल्यूशन होता है वो इन इनकी ही इन्वेंशन थी। देन श्रीनिवास वरदान, ये साइंस एंड इंजीनियरिंग को बिलोंग करते हैं और ये यूएसए के हैं, ये यूएसए सिटीजन हैं। देन मुलायम सिंह यादव जो कि पॉपुलर पॉलिटिशियन रह चुके हैं, पब्लिक अफेयर्स के लिए इनको, ये उत्तर प्रदेश को बिलोंग करते हैं, यहाँ से इनको पद्म अवार्ड Padma Vibhushan मिला है। ठीक है, यहाँ तक की बात समझ में आ गई। अब पहले हम एक एक करके इन सब के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं, फिर हम इस लिस्ट को याद कर लेंगे। सबसे पहले बात करते हैं बालकृष्ण दोषी जी के बारे में। सो बालकृष्ण दोषी, जैसे कि मैंने आपको क्या बताया था कि आर्किटेक्चर, राइट, तो हाथों हाथ याद भी करवाई देती हूँ। देखो कई बार होता है ना वास्तु दोष बोला जाता है कि अरे आपने ऐसा आर्किटेक्चर करवा लिया, इसमें ये दोष है, इसमें ये दोष है। तो अगर आप दोषी जी को नहीं जानते, मान लीजिए बालकृष्ण दोषी आपने कभी नाम नहीं सुना, तो आप ऐसे कर सकते हो कि दोष किस में है, आर्किटेक्चर में दोष होता है, तो ये आर्किटेक्चर की फील्ड से इनको पद्मा अवार्ड मिला है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। अब ये पहले इंडियन बन गए थे 2018 में जिनको प्रिट्जर प्राइज मिला था। कौन सा prize? Pritzker prize, Pritzker architecture prize, architecture की फील्ड में नोबेल प्राइज समझ लीजिए इसको। ओके, देन उसके अलावा इनको Padma Shree मिल चुका है, Padma Bhushan मिल चुका है और अब Padma Vibhushan से भी सम्मानित किया गया। Royal Institute of British Architecture Royal Gold Medal 2022 में भी इनको मिला था। इंपॉर्टेंट इनके वर्क्स जो हैं वो देख लीजिए, सीईपीटी यानी Centre for Environment and Planning Technology, Mahatma Gandhi Labour Institute, Aranya low cost housing Indore, ये सारे इनके मेजर डेवलपमेंट वर्क रहे हैं। ओके, और बालकृष्ण दोषी जी अगर आप यहाँ देखो 24 जनवरी 2023 को ही पास्ड अवे और very next day he was announced winner of Padma Vibhushan posthumously.
नेक्स्ट हम आते हैं doctor Zakir Hussain. So doctor Zakir Hussain, Zakir Hussain, Zakir Hussain ji जो हैं, ये ऑलरेडी Padma Shree अवार्डी हैं 1988 में, Padma Bhushan इनको मिल चुका है ट्वेंटी, टू थाउजेंड टू के अंदर, 2002, बस अब नहीं बोलेंगे। ग्रैमी अवार्ड भी इनको मिल चुका है 1992 में and best contemporary world music album भी। उसी के साथ साथ संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड 1990 के अंदर ये जीत चुके हैं। सो, काफ़ी सारे अवार्ड्स एंड ऑनर्स इनके हैं। सो, दूसरा नाम आप याद रखेंगे जाकिर हुसैन, जो कि हैं तबला वादक, राइट। सो आर्ट की फील्ड में इनको Padma Vibhushan मिला। Then S M Krishna, S M Krishna who is associated with Karnataka, was associated not is associated, posthumous है ये भी जो अवार्ड है पॉस्थ्यूमसली दिया गया है। सो सिक्सटीन्थ सीएम रह चुके थे ये कर्नाटका के, उसके साथ साथ महाराष्ट्र के गवर्नर के तौर पे काम किया है, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर रह चुके हैं जब मनमोहन सिंह जी की सरकार थी इंडिया के अंदर। Then he has also worked as speaker of Karnataka legislative assembly और बहुत लंबे समय तक कांग्रेस के साथ काम करके he had joined BJP in March 2017। Approximately 50 years का इनका कांग्रेस का एसोसिएशन था, उसके बाद इन्होंने बीजेपी को ज्वाइन कर लिया था and he has been awarded Padma Vibhushan in public administration. फिर हम आते हैं doctor Dilip Mahalanobis. So doctor Dilip Mahalanobis, like I told you, paediatrician हैं और ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी जो है डायरियल डिजीजेस की, लूज मोशंस वगैरह जब हो जाते हैं तो O R S oral rehydration solution दिया जाता है, उसके लिए जाने जाते हैं। Director of clinical research and international centre for diarrhoeal disease research में भी ये डायरेक्टर के तौर पे काम कर चुके हैं। Then foreign member of royal Swedish academy of sciences में इनको इलेक्ट किया गया था 1994 में। एट द सेम टाइम एक और इम्पॉर्टेंट अवार्ड है जो आपको पता होना चाहिए, प्रिंस माहिडोल प्राइज है जो कि इनको 2006 में अलॉन्ग विद अदर्स मिला था फॉर दिस ORS थेरेपी। ठीक है, आगे चलते हैं। Then we have Srinivas Varadhan. Srinivas Varadhan who is a US national and, uh, USA से ये बिलोंग करते हैं। साइंस एंड इंजीनियरिंग की फील्ड में इनको मिला है particularly for his lifetime contribution to the theory of large deviation. Mathematician है ये, ओके, एंड काफ़ी फेमस मैथमेटिशियन है, Indian American mathematician, Indian origin के हैं बट अमेरिकन नेशनल हैं अब। So Indian American mathematician Srinivas Varadhan, Abel prize मिल चुका है, very prestigious prize in the field of mathematics 2007 के अंदर। And like I told you theory of large deviations पे काम करने के लिए इनको ये मिला था। 2008 में ऑलरेडी इनको Padma Bhushan से नवाजा जा चुका है और 2023 में Padma Vibhushan दिया गया।
ओके, अब लास्ट जो सिक्स्थ नंबर पे आते हैं Padma Vibhushan में पॉस्थ्यूमसली जो अवार्ड दिया गया, third posthumous award, that was to Mulayam Singh Yadav, जो कि एक वेटरन पॉलिटिशियन रह चुके हैं। कौन सी पार्टी से जुड़े हुए थे? समाजवादी पार्टी से। इन्होंने chief minister of Uttar Pradesh के तौर पे तीन बार ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हैंडल की। मिनिस्टर ऑफ डिफेंस भी रह चुके हैं यूनियन गवर्नमेंट, यूनियन मिनिस्ट्री के अंदर। अब अगर आप इनके सारे पोर्टफोलियोज देखेंगे तो यूपी के सीएम 89, 93, 2003 के अंदर, मिनिस्टर ऑफ डिफेंस 96 से 98 रहे हैं, member of parliament in Lok Sabha multiple times बन करके आए हैं, member of legislative assembly Uttar Pradesh काफ़ी बार रह चुके हैं। ठीक है, अब हम लौटेंगे वापस हमारी पहली वाली लिस्ट के ऊपर और क्या करने की कोशिश करेंगे, अब हम इस लिस्ट को याद करेंगे। सो, एक एक करके पीछे मूव करते हैं जल्दी से। All right, so this is the list, now let us try and learn it. Okay, so क्या क्या याद हो गया? पहले तो हमने दोषी याद किया था, बालकृष्ण दोषी जी। किसमें दोष होता है? हमारे आर्किटेक्चर में दोष होता है। तो बालकृष्ण दोषी जी कौन सी फील्ड से जुड़े हुए हैं? आर्किटेक्चर से, और गुजरात आप याद रख सकते हो। देन जाकिर हुसैन सब जानते हैं, तबला वादक हैं, तो आर्ट याद हो जाएगा। और महाराष्ट्र, मुंबई, बॉलीवुड से आप एसोसिएशन थोड़ा बिठा लीजिए कि भाई ठीक है, टीवी पे हमने देखा था इनको। एस एम कृष्ण, हाँ, no no not right now, no Kaira.
Can I come?
S M Krishna, public affairs. So Krishna and Karnataka, Krishna अपनी लीलाओं के लिए जाने जाते हैं, है ना, अपने नाटकों के लिए जाने जाते हैं। तो जो इनको जानते हैं एस एम कृष्णा जी को एज अ पॉलिटिशियन, वो एसोसिएट कर लेंगे। जो नहीं जानते आप देख लीजिएगा कि कृष्ण जी पब्लिक अफेयर्स में रहते थे, lot of gopis around, and नाटक से एसोसिएशन यानी लीलाओं से एसोसिएशन करके। So S M Krishna, public affairs in Karnataka. Dilip Mahalanobis एक बहुत पॉपुलर नेम है, नहीं तो ओ आर एस आप जानते ही हो, ओ आर एस से आप दिलीप सर को एसोसिएट कर सकते हो जो आपको पॉलिटी पढ़ाते हैं। सो, दिलीप और ओ आर एस एंड मेडिसिन हो जाएगा उससे, एंड वेस्ट बंगाल आप याद रख सकते हो। श्रीनिवास वरदान, श्रीनिवास वरदान वही जो Indian American science and technology के लिए यूएसए से ये बिलोंग करते हैं। सो, इस तरह के जो इंडियंस होते हैं वो हमारी ख्याति ग्लोबली फैलाने में वरदान साबित होते हैं, राइट। तो इसी तरह से आप वरदान से इनको याद रख सकते हो। Mulayam Singh Yadav is a very popular name, आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके ओके, अब हम आ जाते हैं सेकेंड कैटेगरी ऑफ अवार्ड्स पे, and that is Padma Bhushan awards. Padma Bhushan कितने लोगों को मिला? नाइन को। हम Padma Vibhushan कर चुके हैं, छह लोगों को मिला है, जिनमें से तीन को प्रोस्थ्यूमसली मिला है, posthumously, and then Padma Bhushan nine people. So इन नाइन को भी हमें सीधे सीधे याद करना है, यहीं पे याद करते चलेंगे, इनका डिटेल हम नहीं देखने वाले हैं, ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले S L Bhyrappa, Shri S L Bhyrappa, education and literature के अंदर कर्नाटका से इनको ये अवार्ड मिला। अब देखो एस एल भैरप्पा की अगर हम बात करें तो अप्पा इनमें आ रहा है, है ना। अप्पा आप फादर के लिए ले सकते हो। सो फादर क्या बोलते रहते हैं? पढ़ो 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 पढ़ो, यही बोलते हैं ना। सो एजुकेशन की फील्ड से इनको मिला है कर्नाटका से। Then miss Sudha Murty,
Sudha Murthy मेरे पास एक बुक है।
okay, Sudha Murty ji की इनके पास एक बुक है, कौन सी बुक है?
How I taught my grand
हाँ, how I taught my grandmother to read and other stories. Okay Kiara now रुक जाओ। सो सुधा मूर्ति जी, इनको मिला है सोशल वर्क के लिए। Sudha Murty is a social worker also, she is an author also and बहुत वेल नोन है, फेमस है, है ना, नारायण मूर्ति जी की वाइफ है। सो सोशल वर्क के लिए and she belongs to Karnataka. So Bhairappa ji and Sudha Murty दोनों कर्नाटका से हेल करते हैं एंड सुधा मूर्ति जी को सोशल वर्क के लिए, भैरप्पा जी को लिटरेचर और एजुकेशन के लिए मिला है। Then Kamlesh D Patel, Kamlesh D Patel को मिला है स्पिरिचुअलिज्म के लिए। अब देखो अदर्स वाली कैटेगरी है ना, स्पिरिचुअलिज्म के लिए तेलंगाना से, तेलंगाना से एक और पर्सन को मिला है Padma Bhushan, स्वामी चिन्ना जियर, और इनको भी स्पिरिचुअलिज्म के लिए मिला है। दोनों को कैसे याद रखें, दोनों तेलंगाना से स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड है। देखो कई बार होता है ना, भगवान जी को हम तेल वगैरह चढ़ाते हैं, सैटरडे पे होता है, भैरव को चढ़ाते हैं या शनि महाराज को चढ़ाते हैं, नहीं तो आप तेल के दिए जलाते हो, ऐसा देख लो तो तेलंगाना और स्पिरिचुअलिटी एसोसिएट हो जाएगी। नाउ कमलेश डी पटेल, कमलेश में आ रहा है कमल, कमल और स्पिरिचुअलिटी बहुत जुड़े हुए हैं एक दूसरे से। हालांकि देखो मैंने जो तेल बताया वो रिलीजन से रिलेटेड है, स्पिरिचुअलिटी से नहीं है, लेकिन हम याद करने की यहाँ कोशिश कर रहे हैं। Okay, we are just trying to learn, इसलिए बहुत ज़्यादा लॉजिक पे मत जाइएगा। सो स्पिरिचुअलिज्म याद रह गया, तेलंगाना और स्पिरिचुअलिज्म, ठीक है। फिर कमलेश डी पटेल के लिए कमल, कमल का फूल, लोटस जो होता है, तो कमल और spirituality go hand in hand picturisation में कई जगह, तो कमलेश डी पटेल को मिला है स्पिरिचुअलिटी के लिए, he hails from Telangana. Then Swami Chinna Jeeyar, तो अब देखो स्वामी आ रहा है नाम में, स्वामी आ रहा है तो स्पिरिचुअलिटी कहीं ना कहीं आ जाएगी, और ये भी तेलंगाना को बिलोंग करते हैं। छोटे छोटे हिंट की ज़रूरत है, बड़ी बड़ी कोई टेक्निक की ज़रूरत नहीं होती है, ऑप्शन मिलेंगे एग्जाम में, आपको सिर्फ टिक मार्क करना होता है answer. Then miss Vani Jairam, miss Vani Jairam, इनको आर्ट के लिए मिला है और ये तमिलनाडु को बिलोंग करती हैं। तो हिंट ले सकते हैं, देखो वाणी, वाणी है तो गाती होंगी, गाती हैं तो आर्ट से रिलेटेड है, याद करवा रही हूँ, सिर्फ याद करवा रही हूँ, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आपको हर एक का प्रोफेशन याद रहे। तो मैं आपको लॉजिकली सबके प्रोफेशन बताऊंगी तो वो आपको टेक्निक में मदद नहीं मिलेगी, लेकिन हम इनके नाम से एसोसिएशन कर लेंगे। वाणी है तो गाते होंगे शायद, गाते हैं तो आर्ट एसोसिएशन कर लो, ठीक है। श्री कुमार मंगलम बिरला, कुमार, कुमार मंगलम बिरला को सब जानते हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं बहुत बड़े, सो ट्रेड एंड इंडस्ट्री के लिए मिला है, महाराष्ट्र को बिलोंग करते हैं। Shri Deepak Dhar, Deepak Dhar, science and engineering Maharashtra. तो इंजीनियरिंग में क्या होगा, एक बिल्डिंग ब्लॉक के ऊपर दूसरा ब्लॉक धर, ऐसी तरह से कुछ ना कुछ स्ट्रक्चर्स बनाए जाते हैं, ब्रिजेस बनाए जाते हैं, तो धर धर के हम ब्रिजेस बना रहे हैं, बिल्डिंग्स बना रहे हैं, तो दीपक धर आप याद रख सकते हो। नहीं तो दीपक हर कोई किसी ना किसी दीपक को जानता होगा, मेरी फैमिली में दो दीपक हैं, so you must be knowing some और the other दीपक, उनको साइंस एंड इंजीनियरिंग से जोड़ लीजिए। My brother anyways is an engineer और महाराष्ट्र में रहते हैं, तो मेरे लिए तो बहुत सीधा एसोसिएशन हो गया। Then miss Suman Kalyanpur, अब देखिए सुमन कल्याणपुर, ये किस फील्ड से इनको मिला है? इनको आर्ट के लिए मिला है Padma Bhushan. याद कैसे करें, इनके नाम में आ रहा है कल्याण, राग कल्याण होता है, अगर आपने कभी सुना हो राग कल्याण होता है, तो राग कल्याण राग है अगेन गाने वाली चीज़ है, आर्ट से जोड़ लीजिए, और ये भी महाराष्ट्र को बिलोंग करती हैं। देन कपिल कपूर, कपिल सुनते ही तो अब हमें कपिल शर्मा शो याद आता है ना, तो कपिल आप चाहें तो वो वाला याद कर लीजिए, वो कॉमेडियन है, लेकिन Kapil Kapoor literature and education की फील्ड से हैं, दिल्ली से इनको ये, अ, हेल करते हैं और इनको यानी बिलोंग करते हैं और इनको ये Padma Bhushan मिला है। तो Padma Bhushan में हमने देखा दो तेलंगाना से, दो कर्नाटका से, एक तमिलनाडु से, तीन महाराष्ट्र में और एक दिल्ली से जो बिलोंग करते हैं लोग, उनको Padma Bhushan मिला है। अ, श्री एस एल भैरप्पा और सुधा मूर्ति जी को हमने देख लिया कि ये, अ, कर्नाटका से हैं। देन कमलेश डी पटेल हो गए, स्वामी चिन्ना जियर हो गए, वानी जयराम, कुमार मंगलम बिरला, दीपक धर, Suman Kalyanpur and Kapil Kapoor. I hope थोड़ा बहुत दिमाग के अंदर नाम सेटल हो गए होंगे। अब हम आते हैं थर्ड एंड फाइनल कैटेगरी की तरफ, विच इज Padma Shree. Padma Shree कितने लोगों को मिला, नंबर याद रखिएगा, 91 people have got Padma Shree, 6 Padma Vibhushan, 9 Padma Bhushan, 19 Padma Shree, और सॉरी 19 नहीं <laughs> 91 Padma Shree, और टोटल हो गए 106 Padma Awards फॉर 2023। अब Padma Shree सारे 91 जैसा मैंने बताया याद नहीं करना है, जो भी इंपॉर्टेंट है एक बार हम उनको देख लेते हैं। तो सबसे पहले आते हैं श्री राकेश झु-, राधेश्याम झुंझुनवाला। राकेश झुंझुनवाला इंडस्ट्रियलिस्ट, जानते हैं, नाम सुना होगा, ट्रेड एंड इंडस्ट्री महाराष्ट्र, सीधा सीधा एसोसिएशन। एम एम कीरवानी, ये कौन है? ये म्यूजिक डायरेक्टर हैं एक सॉन्ग के जिसको हाल ही में नोबेल, अ, ऑस्कर्स मिला है, टूटू नाटू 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 सॉन्ग के लिए।
Two two.
सो एम एम कीरवानी को नाटू नाटू सॉन्ग के लिए हाल ही में ऑस्कर्स मिला है और इनको Padma Shree भी इनके लिए अनाउंस कर दिया गया था। आर्ट से जुड़े हुए हैं एंड आंध्र प्रदेश को बिलोंग करते हैं। आंध्र प्रदेश आप ध्यान रखिएगा, आंधी मचा दी है ना नाटू नाटू ने हर जगह, तो बस आंध्र प्रदेश। देन रवीना रवि टंडन, ये वही रवीना टंडन एक्ट्रेस हैं बॉलीवुड की पॉपुलर, सो आर्ट के लिए महाराष्ट्र। श्री थाउनाजाम चाउबा सिंह, ये public affairs, he is a politician और इनको मणिपुर से ये हैं, इनको पद्म अवार्ड मिला है। देन मिस सुजाता रामदोराई, अब देखिए हमने क्या कहा था, दो ऐसे लोग हैं जो कि फॉरेन, एनआरआई, ओसीआई इन सब कैटेगरीज में आते हैं, एक हमने देख लिए थे और दूसरे हैं सुजाता रामदोराई जिनको कि साइंस एंड इंजीनियरिंग में मिला है, Canada, she is a citizen of Canada, ठीक है, इंडियन कैनेडन हो गई। श्री अरीज खम्बाता, पॉस्टमसली इनको मिला है। अरीज खम्बाता, ये बहुत बचपन का प्यार है हमारा एक, जि-, जिससे जुड़ा हुआ ये नाम है, रसना। अगर मेरी वाली जनरेशन को बिलोंग करते होगे तो 100%, अ, एकदम नॉस्टैल्जिक हो जाओगे, बिकॉज हमने बहुत रसना पिया है बचपन में। आज वाले बच्चे तो शायद नहीं जानते हैं, like for example Kiara also doesn't know what is Rasna, लेकिन, अ, आई होप आप में से कई लोग जानते होंगे। सो अरीज खम्बाता, रसना के से जुड़े हुए ट्रेड एंड इंडस्ट्री के लिए एंड गुजरात से बिलोंग करते हैं। And finally Shri Ahmed Hussain and Shri Mohammad Hussain, ये डुओ है। मैंने कहा था टोटल तीन डुओज ऐसे हैं जिनको Padma Awards मिले हैं इस बार, उनमें से एक डुओ ये है और इनको आर्ट के लिए मिला है। They are ghazal singers. इन्होंने शुरुआत की थी क्लासिकल और ठुमरी से और अब ये गज़ल गाते हैं और ये राजस्थान को बिलोंग करते हैं। ठीक है, तो ये हो गए हमारे जो भी इंपॉर्टेंट लगे नाइन्टी वन Padma Shree में से, उनमें से ये हो गए। देन सुपर थर्टी के जो फाउंडर हैं कौन हैं बताएंगे आप? चलिए आपको जाते जाते साइनिंग ऑफ क्वेश्चन में मैं कुछ चीज़ें पूछ के जाती हूँ, try and answer them if you know the answer. तो पहला एक साइनिंग ऑफ क्वेश्चन आपको दिख रहा है श्री अहमद हुसैन एंड श्री मोहम्मद हुसैन, जो अभी हमने जस्ट पढ़े, आर फ्रॉम विच घराना। मैंने आपको ये तो बता दिया क्लासिकल ठुमरी से इन्होंने शुरुआत की, अब ये गज़ल गायकी करते हैं, पर ये कौन से घराना से बिलोंग करते हैं? अगर आप स्टेट पे थोड़ा ध्यान दोगे बहुत अच्छा सा हिंट वहीं पे आपको मिल जाएगा, राजस्थान को बिलोंग करते हैं। ठीक है, तो अगर आंसर कर पाएँ तो लिखिए। और दूसरा मैं आपको बोल रही हूँ, सुपर थर्टी के जो फाउंडर हैं उनको भी मिला है Padma Shree, उनका नाम भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे। जाते जाते सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं जहां से आप चैनल के website, एप्लीकेशन और चैनल से तो आप जुड़े हुए हो। एक और चैनल है अपना and that is Parcham classes volume two, जहां पे बर्निंग इश्यूज आते हैं, जो भी न्यूज़ डिटेल में डील करनी होती है, ये पर्टिकुलरली सिविल्स के बच्चों के लिए बहुत काम का होता है, तो वो आप यहाँ से जुड़ सकते हो। parcham ऐप पे काफ़ी सारे courses, subscription and free quizzes available हैं, आप जुड़ सकते हैं। parchamclasses डॉट इन पे सारे pdfs आपको मिल जाएंगे जो भी कुछ हम चैनल के ऊपर पढ़ते हैं। इंस्टाग्राम parcham अंडरस्कोर क्लासेस है, यहाँ पे up to date information daily की न्यूज़ हो गई या फिर आपके टॉप थर्टी वीकली न्यूज़ हो गई, मंथली न्यूज़ हो गई, उसके अलावा बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स डलते हैं, मोटिवेशनल कोट्स डलते हैं, वो सब आप चेकआउट कर सकते हो। parcham Classes का ऑफिशियल टेलीग्राम है जहाँ पे डेली क्विजेज आपको मिल जाएंगी, फ्री pdfs मिल जाती हैं। So a lot happens over here. और कोई भी क्वेरी या कंसर्न हो कभी भी तो आपको एक ही जगह लिखना है and that is parchamclasses zero six at Gmail dot com. And of course आप वीडियो में कमेंट सेक्शन में तो लिख ही सकते हो, we read your comment also, I personally also read the comments. So आज के सेशन में इतना ही। छोटे छोटे हिंट्स हमने लिए हैं बिकॉज बहुत बड़े बड़े हिंट और कहानियों की ज़रूरत नहीं थी यहाँ पे। काफ़ी सारे नेम्स पॉपुलर थे, काफ़ी सारे फेसेस पॉपुलर थे और जहाँ पे नीडेड था, नीडेड था हिंट वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया। I really hope you would have enjoyed the session. Do let me know in the comment section your feedback. आपके अगर कोई फ्यूचर टॉपिक्स हैं जो आप पढ़ना चाहते हो, जहाँ कोई प्रॉब्लम आ रही है, कंसर्न आ रही है, so you can write down. See you very soon in another topic. अब जो स्टेट मैप्स हम लेंगे, uh, बहुत सारे बच्चों की डिमांड आ रही है कर्नाटका मैप डिस्कस करने की, तो अगला जो स्टेट मैप्स की प्लेलिस्ट के अंदर टॉपिक जाएगा वो जाएगा Karnataka map. See you very soon with that. Take care, bye bye.